मोना लिशा पेंटिंग इतनी फेमस क्यों है लियानाडो डाविंची ने तो इतनी सारी पेंटिंग बनाई थी लेकिन यही क्यों फेमस हुई मैं बताता हूँ 2011 में यह पेंटिंग चोरी हो गई थी और दो साल के बाद यह एक इटालियन वेटर के होटल के रूम में मिलती है टंगी हुई बस उसी समय यह पेंटिंग इतनी हाइप में आ गए थी चोरी होने के बाद कि लोगों को पता चल गया था कि मोना लिशा पेंटिंग बोलके भी है